Hello everyone, welcome to Sudarshan Kids. आज का जो टॉपिक है वो है Noun, जो Grade 1 स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज के video में हम देखेंगे कि कैसे हम उनको ये टॉपिक क्लियरली एक्सप्लेन कर सकते हैं और बच्चों की हेल्प कर सकते हैं इस टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए। आपको ये video एंड तक देखना है क्योंकि बहुत यूजफुल worksheets हैं बच्चों को Noun अच्छे से समझाने के लिए। जनरली बच्चों को ये Noun की डेफिनेशन दी जाती है कि Noun is a name of a person, place, animal और थिंग। ये जनरली हम एनिमल इंक्लूड नहीं करते हैं। Noun is a name of a person, place और थिंग। बट बच्चों को Noun का कंसेप्ट क्लियर करने से पहले इन टर्म्स को जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बच्चों को बताएंगे पर्सन के बारे में। पर्सन मीन्स वो पीपल जो हमारे आसपास रहते हैं, हमारे जैसे हैं, आपको आपकी फैमिली में मिल जाएंगे, स्कूल में, आपके नेबरहुड में जो भी लोग हैं वो सारे पर्सन हैं। मदर, फादर, then school में जाता है तो टीचर, ड्राइवर, पियोन। उसके बाद बारी आती है प्लेस की। तो प्लेस के लिए बच्चे को आप बताएंगे जहाँ भी आप जाते हो, जहाँ भी आप रहते हो, वो सारी जगह प्लेस कहलाती हैं। जैसे आपका घर है, आपका स्कूल है। तो वो जो आप चीज़ें बच्चे को समझा रहे हैं, जितना वो जानता है पहले से उसको रिलेट करके समझाइए। नेक्स्ट आता है एनिमल। Grade 1 में बच्चे एनिमल से अच्छे से अवेयर हो जाते हैं। तो जब आप एनिमल्स की बात करते हैं तो बच्चा बिना झिझक के वो सारी जो एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, वो सारे वो बता देता है। नेक्स्ट है थिंग्स। थिंग्स के बारे में जो भी बच्चा आसपास देख रहा है, मोस्ट कॉमन चीज़ें जैसे table, chair, TV, mobile phone, these all are things. तो आप बच्चे को इस तरह से शुरुआत करेंगे, पहले बच्चे से पूछेंगे कि इनके बारे में वो क्या-क्या जानता है, और जब वो इनके बारे में बताना स्टार्ट करता है तब आप उनको बताएंगे ये सारी चीज़ें हैं जो आप बता रहे हो, हम इन सभी को उनके नाम से जानते हैं और यही नाम जो है वही Noun या namingwords कहे जाते हैं। अब और क्लियर करने के लिए बच्चे का कंसेप्ट हम जो स्टार्ट करते हैं वो है worksheets. तो अब जब बच्चे के सारे टर्म क्लियर हो जाएंगे खुद से बताने के बाद में, उसके बाद हम बच्चे को एक्सरसाइज देंगे इन अलग-अलग टर्म से रिलेटेड। जैसे names of persons, all the persons have names, write down from the box. तो मैंने एक बॉक्स में मिले जुले वर्ड्स लिखे हुए हैं, बच्चे को इनमें से जो पर्सन के नेम है उनको, अ, सिलेक्ट करके यहाँ पर ब्लैंक स्पेस में लिखना है। जैसे फर्स्ट, फर्स्ट अंकल, यस, तो अंकल इज अ पर्सन यहाँ पे आएगा। Next school, no, park, no, friend, yes, friend is a person. तो इस तरह से बच्चा जो सारे वर्ड्स हैं उनको चेक करेगा और जहां पर भी पर्सन के नेम है उनको फिल करेगा। नेक्स्ट है नेम्स ऑफ प्लेसेस। इसमें ऐसे वर्ड्स को इंक्लूड करिए जहां की बच्चा और मतलब कॉमनली जाता है। तो zoo, zoo is a place, table no, sister no, garden, yes, garden is a place, dog no, park.
तो इस तरह से हम प्लेस क्लियर करेंगे। नेक्स्ट है names of animals. So all the animals and birds have names, tick them from the box. बच्चे को यहाँ पर टिक करना है। तो cow, yes this is animal name. Fox, yes. Nurse, no. Mom, no. Fish, yes. तो इस तरह से अब ये टिकिंग एक्टिविटी हो गई। नेक्स्ट है नेम्स ऑफ थिंग्स। अब यहाँ पर बच्चे को नेम्स ऑफ थिंग्स कैसे, all things around you have name, underline them. जैसे कि book, yes book is a thing. Next is hen, no, hen is a animal. पर हमें यहाँ पर क्या करना है, थिंग्स को करना है। So drum, teacher no, bell, zoo no, doll. तो ये सारे हो गए। अब यहाँ पर हमने क्या किया है, इंडिविजुअल बच्चे का ये कंसेप्ट क्लियर कर दिया। अब जो नेक्स्ट आएंगी शीट्स उनमें क्या है, उनमें सारे जो नाउन्स हैं सब मिले जुले रहेंगे, पर्सन, प्लेस, एनिमल, थिंग सब रहेंगे, बस बच्चे को अलग-अलग उनको आइडेंटिफाई करना होगा। तो स्टार्ट करते हैं। मेरी पहली शीट है वो है पिक्चर्स बेस्ड। बच्चे को जब भी कोई चीज़ आप पिक्चर्स के थ्रू समझाते हैं तो बच्चा बहुत अच्छे से समझता है। तो यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर्स को ड्रॉ किया हुआ है और सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं, बच्चे को करेक्ट वन टिक करना। तो फर्स्ट मैंने ड्रॉ किया हुआ है this is a duck, so it's a person, place और एनिमल। सो बच्चा देखेगा this is animal, tick this. Next is this is house, so house is a place. Next this is a beach, beach is a place. Next is boy, boy is a person. तो इस तरह से जो भी पिक्चर्स आप ड्रॉ कर सकते हैं इजीली वो पिक्चर्स ड्रॉ कीजिए, सामने ऑप्शंस रखिए, बच्चे को टिक करने होंगे। अब जो नेक्स्ट है वो है write down the correct noun in the column. यहाँ पर मैंने कई सारी Noun लिखी हुई हैं, कई सारे namingwords हैं अलग-अलग चीज़ों के, तो बच्चे को कैटेगरी वाइज यहाँ पर लिखना है। सबसे पहले है पर्सन का कॉलम, प्लेस का, थिंग का एंड फिर एनिमल का। तो बच्चे को देखना है, वर्ड बाय वर्ड चेक करना है और यहाँ पर लिखना है। जैसे सबसे पहले this is dog, dog is a animal, so he will write dog here. Next is school, school is a place, so इस कॉलम में school. Next is teacher, teacher is a person, so here. Next is computer, computer is a thing, so We will write it here. So इस तरह से आप सारे वर्ड्स बच्चे को चेक करवाएंगे और चेक करवाने के बाद में इन कॉलम्स में उसको लिखने के लिए रहेंगे। अब जो मेरी नेक्स्ट शीट है वो है कोडिंग डिकोडिंग बेस्ड, मतलब मैंने बच्चे को Noun भी बच्चा इसमें सीखेगा और कोडिंग डिकोडिंग भी सीखेगा। जैसे मैंने यहाँ पर पर्सन, प्लेस, थिंग और एनिमल को अलग-अलग कलर्स दे दिए हैं। मीन्स अगर पर्सन है तो इस जो ब्लॉक है उसको, उसको रेड कलर करना है, अगर वो वर्ड प्लेस है तो ऑरेंज करना है, अगर थिंग है तो ब्लू एंड एनिमल है तो ग्रीन। तो इसके अकॉर्डिंग बच्चे को क्या करना होगा, अलग-अलग कलर करना होगा। तो कैसे, सबसे पहले है crow. So crow, crow is a animal, तो हम इसको करेंगे ग्रीन। कलरिंग एक्टिविटी भी बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, तो आप जो भी शीट्स बनाएं उसमें आप कलरिंग इंक्लूड कीजिए, टिकिंग, मतलब सेम शीट्स नहीं होनी चाहिए, हर एक शीट में डिफरेंट एक्टिविटी होनी चाहिए, तो बच्चा सेम चीज सीखेगा but in a different way, तो बहुत अच्छे से बच्चा ग्रैब करेगा। Next is pen. Pen is a thing, so we will colour it blue. Next is girl. Girl is a person, so इसी तरह से बच्चे को ये सारे वर्ड्स जो मैंने इसमें लिखे हुए हैं इस कोड के अकॉर्डिंग कलर करने। अब जो नेक्स्ट एक्टिविटी है that is look for the underlined noun in each sentences, tell if the noun is a person, place और थिंग। आपको क्या करना है, जो अंडरलाइन वर्ड है हर एक सेंटेंस में उसको चेक करना है और बताना है कि वो पर्सन है, प्लेस है या थिंग है। ये ब्लैंक स्पेस दिया हुआ है उसमें लिखना है। जैसे पहला एग्जाम्पल लेते हैं, the store is open on Sunday. तो स्टोर, यहाँ पर स्टोर क्या है, इट्स अ प्लेस, तो हम यहाँ पे लिखेंगे place. Next is the car was in front of the house. So car, car is a thing, तो we will write thing here. इसी तरीके से ये मैंने सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, इसमें जो भी अंडरलाइन वर्ड हैं बच्चे को पहचानना है कि वो पर्सन है, प्लेस है या थिंग है, और वो यहाँ पर लिखना है। Next is my fifth activity, circle the noun. अब ये थोड़ी डिफरेंट है, इसमें सारे namingwords नहीं हैं, इसमें कुछ, अ, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं, कुछ डिफरेंट वर्ड्स हैं। तो बच्चे को क्या करना है, इसमें बच्चे को Noun पहचानना है और उसको फिर सर्कल करना है। जैसे first suppose this is a cobbler, cobbler is a person and this is a noun.
नेक्स्ट इज एंड. तो एंड भी चेक किया, क्या ये एनिमल है? नो। थिंग है? नो। पर्सन है? नो। प्लेस है? नहीं, तो वो छोड़ देगा। Next is for, F O R for, ये भी Noun नहीं है। Next is bear, yes bear is a animal, तो एनिमल को हम सर्कल करेंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पर कुछ मिक्स वर्ड लिख सकते हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हुए या डूइंग वर्ड्स हुए, तो वो आप लिखिए और यहाँ पर बच्चे को Noun पहचानने के लिए बोलिए। Next activity is underline the noun in the given sentences. अब यहाँ पर क्या करना है, बच्चे को सेंटेंस लिखे हुए हैं और उसमें उसको जो भी Noun है उन वर्ड्स को अंडरलाइन करना है। अब इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, एक ही लाइन में एक से ज़्यादा Noun भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है कि जब सेंटेंस खत्म हो रहा है मैंने यहाँ पे लिखा हुआ टू ब्रैकेट में, तो टू का मतलब ये है कि इस लाइन में टू Noun है। बच्चे को क्या करना है, सेंटेंस रीड करना है और रीड करने के बाद में उसको Noun आइडेंटिफाई करना है। जैसे, जैसे the pencil, pencil is a thing and it's a noun, we will underline it. Next is in the bag, bag is also a thing and a noun. तो next is Sheena likes to eat chips. यहाँ पर भी दो हैं। सबसे पहले Sheena, yes Sheena is a name of a person, तो Sheena is noun, likes to eat chips. तो चिप्स क्या हो गए, थिंग हो गई, स्नैक्स हो गए, तो वो खाना पसंद है उसको, तो यहाँ पर दो उसने क्या किए, दो आइडेंटिफाई कर लिए Noun. ठीक है, तो इसी तरह से ये सारे मैंने टेन सेंटेंसेस लिए हुए हैं। इसमें सब में मोस्टली किसी में एक है, किसी में दो है या किसी में तीन Noun है, तो बच्चे को वो इंडिविजुअली आइडेंटिफाई करने हैं। Next activity is write the noun you can see in the picture, in the below picture. Okay, तो इसमें क्या करना है, मैंने एक ये पिक्चर लिया हुआ है, मेरे बेटे की ओल्ड बुक थी, उसमें से मैंने ये पिक्चर कट किया और यहाँ पे लगाया है। अब इसमें बच्चे को क्या करना है, वही पर्सन प्लेस एनिमल थिंग मैंने लिख दिए। बच्चे को इसमें फाइंड आउट करना है कि पर्सन यहाँ पर कौन-कौन है इस पिक्चर में, प्लेस क्या है, एनिमल्स क्या-क्या हैं और थिंग्स क्या-क्या हैं। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। इसमें बच्चे को इस पिक्चर में जब आइडेंटिफाई करने को बोलेंगे तो वो बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से इसको करेगा। जैसे पर्सन यहाँ पर है बॉय, ये this is parrot, parrot is a animal. तो इस तरह से जो भी चीज़ है वो बच्चा आइडेंटिफाई करके यहाँ पर लिखेगा। तो आप ये सारी worksheets घर पर बनाइए, बच्चे को Noun का कंसेप्ट आप इजीली क्लियर कर सकते हैं।
और लास्ट में जब वो ये सारी worksheets पे कर लेगा, Noun क्लियर हो जाएगा, तो आप बच्चे का एक छोटा सा टेस्ट ले सकते हैं जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का video और ये थी सारी वो worksheets जो मैंने बनाई हैं Noun के ऊपर अपने बच्चे को समझाने के लिए, और उसका कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हुआ है। आई होप ये सारी शीट्स से आपका बच्चा भी Noun अच्छे से समझ पाएगा। तो अगर आपको ये video थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और जो भी अपने बच्चों को Noun सिखाना चाहते हैं उनके साथ में शेयर कीजिए। और हाँ, आप इन worksheets को मेरे फेसबुक पेज एट Sudarshan Kids से डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। सो, आप खुद से भी बना सकते हैं और डाउनलोड करना चाहें तो आप मेरे फेसबुक पेज से भी डाउनलोड कर सकते हैं। So friends, keep watching Sudarshan Kids. Thanks for your time.